हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण की WORKSHEET, विषय है पर्यावरण अध्ययन, कक्षा पंचम की मैं यहाँ बात कर रही हूँ। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो देखिए बच्चों, पहला प्रश्न है, निम्न में से किस पक्षी का अंडा आकार में सबसे बड़ा होता है? तो बच्चों ऐसा कौन सा पक्षी है जिसका अंडा आकार में सबसे बड़ा होता है? ईमू, शुतुरमुर्ग, मोरनी या गिद्ध? तो बच्चों शुतुरमुर्ग हमारा सही उत्तर है। ठीक है, नेक्स्ट है बच्चों, निम्नलिखित में से कौन सा जंतु रेंग कर चलने वाला है? बच्चों रेंग कर जंतु कौन सा चलता है? मगरमच्छ, डॉल्फिन, मच्छर या कबूतर? तो बच्चों मगरमच्छ हमारा सही उत्तर है। निम्नलिखित खाद्य पदार्थों में से कौन सा खाद्य पदार्थ फल की श्रेणी में नहीं आता? बच्चों ऐसा कौन सा खाद्य पदार्थ है जो फल की श्रेणी में नहीं आता है? टमाटर, आलू, आम और संतरा। तो बच्चों आलू हमारे सब्जी की श्रेणी में आता है, फल की सब श्रेणी में नहीं आता है। ठीक है, तो आलू हमारा यहाँ सही उत्तर होगा। निम्न में से कौन सा जानवर को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है? तो बच्चों जिराफ, घोड़ा, ऊंट और हाथी, इनमें से बच्चों रेगिस्तान का जहाज किसे कहा जाता है? तो बच्चों आप सभी को पता है ऊंट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। अगला है बच्चों प्रश्न पाँच, टार्ड, मेंढक, सैलामेंडर और न्यूट सभी में कौन सी विशेषता अथवा गुण धर्म पाया जाता है? तो बच्चों इनमें से कौन सा जानवर है जिनमें ये सभी गुण पाए जाते हैं? एक जैसी विशेषता होती है, वे जीवित बच्चों को जन्म देते हैं, इनके शरीर पर बाल होते हैं, वे ज़मीन के साथ साथ पानी में भी रह सकते हैं, इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों वे ज़मीन के साथ साथ पानी में भी रह सकते हैं। अगला प्रश्न है, गूंगे और बहरे लोग अपने संदेश या बात कहने के लिए निम्न में से किसका उपयोग करते हैं? तो बच्चों जो लोग बोल नहीं सकते, जो गूंगे होते हैं और बहरे होते हैं, वो कौन सी भाषा का इस्तेमाल करते हैं? सांकेतिक भाषा, चेहरे के भाव, क्रिया भाषा या उपयुक्त सभी। तो बच्चों इसका उत्तर होगा उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न सात है बच्चों, प्रत्येक मनुष्य के पास खाली स्थान इंद्रियां होती है। तो बच्चों सभी मनुष्य के पास कितनी इंद्रियां होती है? तीन, चार, पाँच, छः। तो सही उत्तर है पाँच। अगला है प्रश्न आठ, किसने बच्चों ब्रेल भाषा का आविष्कार किया? लुइस ब्रेल, लुई ब्रे बेली, लियो ब्रेल या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों लुइस ब्रेल पहला ऑप्शन हमारा सही है। अगला प्रश्न है प्रश्न नौ, एक साथ बड़ी संख्या में जिस माध्यम से लोगों को संदेश भेजा जाता है उसे क्या कहते हैं? जनसंचार, निजी संचार, अव्यक्तिक संचार, इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों जनसंचार हमारा सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, पक्षियों की हड्डियां कैसी होती है? भारी, कमजोर, खोखली, इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों उनकी खोखली हड्डियां होती है।
अगला प्रश्न ग्यारह, वो कौन सा पक्षी है जो अपने घोंसले को पत्तों से दर्जी की तरह सिलता है? कौवा, गिद्ध, दर्जिन पक्षी, बुनकर पक्षी। तो बच्चों दर्जिन पक्षी हमारा सही उत्तर है। अगला प्रश्न बारह देखिए बच्चों, सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? वरुण, शुक्र, धरती या बृहस्पति? तो बच्चों सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति। वह कौन सा पक्षी है जो घास, जड़ आदि से बुनकर की तरह घोंसला बुनता है? कौवा, गिद्ध, दर्जी पक्षी या बुनकर पक्षी? तो बुनकर पक्षी हमारा सही उत्तर है। अगला प्रश्न चौदह देखिए बच्चों, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन है, कौन सा है? तो बच्चों अगर देखा जाए क्षेत्रफल की दृष्टि से तो हमारा भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सबसे बड़ा स्तनपायी या स्तनधारी जीव कौन सा है? तो बच्चों सबसे बड़ा जो स्तनपायी या स्तनधारी जीव है वो कौन सा है? जिराफ, गोरिल्ला, नीली व्हेल या हाथी। तो बच्चों नीली व्हेल हमारी सबसे बड़ी क्या है? स्तनधारी या स्तनपायी जीव है। तो बच्चों इस तरह से आप सभी को अपनी WORKSHEET को सॉल्व करना है। I hope बच्चों आप सभी को अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक बटन दबा करके वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिख कर बताएँ कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और साथ ही साथ बच्चों आप सभी लाल बटन दबा करके मेरे YouTube channel Jareda online classes को सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।